संस्कृत E.P.G. पाठ शालायाम भावताम भावती नंच स्वागतम विधीयती मम नाम हरे राम त्रपाठी अस्ती अहम स्री लाल भाद्गुरु शास्त्री राष्टी संस्कृत विध्या पीछस्य सर्वत दर्सन विभागसे अध्यक्छा अस्मी अध्य अहम सांख्यकारिकामाशित्य व्याख्यानम करिस्यामी तत्रा पी पाठ्यांसस्य नाम वर्तते तत्वानम साधर्मे बैधर्मे सृष्टि प्रकरिया च, मूलप प्रकृतेहे पुरुषस्य च विद्यमानत्वेपी अनुपलब्धी भवती सुक्ष्मत्वात निरवयवत्वाच्च प्रकृति पुरुषयोहो सैयोगेसती यगतह स्रिष्टिर भवती तत्र प्रकृतेहे महान ततह अहंकारह तस्मात एकादसेंद्रिाणी पंचतनमात्राणी च उत्पद्यांते हेत मत्वाद यह व्यक्तानाम साधर्मयम प्रकृतेहे पुरुषस्य च बैधर्मयम भवत त्रिगुणत्वादयह व्यक्ता व्यक्तयो हो साधर्म्यम पुर्षस्यच बैधर्म्यानि भवंत। पुर्षह साक्षी अकर्ता निर्गुणादिश्च वर्तते। बुद्धेह स्वरूपं ततह स्रिष्टिही सूल भूतानाम त्रैविध्यं सुक्ष्म शरीरं बुद्धेह अश्टव भावाह एतेसाम महत्वं चेत्यादिनाम विशयानाम निरूपणं अत्र भविश्यती। पुर्व वरनितानाम विशयानाम निरूपणं गौनपाद भाष्य सहीतम सांख्यकारिकानू सारमेव भविश्यती इती मे मतिही। तत्वानाम विद्यमानत्वेपी अनुपलब्धिही लोके ये पदार्थाहावा तत्वानी भवंती ते शाम उपलब्धिही महत्त गुणवत्वात उद्भूतरूपवत्वाच्च भवती ये शाम उपलब्धिही न भवती ते पदार्थाहा न संती इति वक्तुम न शक्य अतिंद्रियानं पदार्थानं ज्यानं सामान्यतो द्रिष्टानुमाने नईव भवती येशाम पदार्थानं ज्यानं अनुमाने नईवापी न भवती तेशाम पदार्थानं ज्यानं आगम प्रमानाथ भवती इती तत्वानी संती तथापी तेशं प्रत्यक्षं नजायते तत्र नवकारणानी भवंती इती सांख्यकारी का कारूपी वदती अतिदूरात सामिप्यात इंद्रिय घातान मनह अनवस्तानात सौक्ष्मियात व्यवधानात अभिभवात समाना विहाराच्य तत्वानाम विढ्यमानथ्यपी सिंहावलोकन न्यायन तस्याणूप लभधि भवती यथा सिंहह अरणे व्रजन सन अंतरा अंतरा हिंसक भित्या प्रिष्ट भागम पी अवलोक यते विद्यमाने पी पक्छी गगने उड्डी यमानह अत्यूर्ध्वं गतह सन अति दूरतया प्रत्यक्षेड लूपल अभ्यते अंधत्वादि दोशात इंद्रिय घातात विद्यमानं रूपम नपश्यती बधिरत्वाद विद्यमानंच शब्दम नस्रणोती कामादि विकारेन दूशितम् मनो यस यस प्रचंडत्य नभिस्ततो यह आलोकह सुर्जादि प्रकाशह तदभ्यंतरे वर्तमानं तत्वम उक्ष्मत्वाद इंद्रिय सन्निक्रिष्टम् परमानुं नपश्यती व्यवधानात कुढ्ड्याद व्यवहितम् राजदारादी नपश्यती सूर्य किरन दिप्ति भिही तिरस्कृतम् चंद्रातिरिक्त मंगलादी मंडलं अश्विन्यादि जल विंदुन् तडागाद ड़ो विभिन्यताया नपष्यती तथाच तत्त्वानां विद्यमानत्य पी अति दूरात सामि प्यात इंद्रिय गहातात मनोनवस्थानात सोग्ष्म्यात व्यवधानात अभिभवात समाना विहाराच च प्रत्यक्षम नभवती व्यक्तानाम साधर्म्यम महान अहंकारह एका दशेंद्रियानी पंचतनमात्रानी पंचभूतानी चेती त्रयोबिन्षतिही तत्वानी भवंती एतेशाम साधर्म्यम अस्ति हेतुमत्वं अनित्यत्वं अव्यापित्वं सक्रियत्वं अनेकत्वं आशितत्वं लिंगत्वं सावयवत्वं परतंत्रत्वं यतोही महदादीनाम कारणं प्रकृतिहिभवती एतानी तत्वानी अनित्यानी भवंत परिणामित्वात एताणि सरवाणि सरवं परिणामिनम न व्यापनुवन्ति बुद्ध्यादयह गृहीतं सरीरं प्यजन्ति देहांतरंच गृहनाति पुरिशं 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 प्रति बुद्ध्यादिनां भिन्नत्वा सजातिय भेदवत्वात अनेकं इती स्वकारणा श्रितानी बुद्ध्यादीनी अव्यक्तस्य वैधर्म्यं साधर्म्यंच अव्यक्ता प्रकृतिही अस्ती साइव प्रधानम इती तस्याहा उत्पत्तिर नभवती अतहत तस्याहा नकिमपी कारणम त्रिशुकालेशु विद्यमानत्वात शा न अनित्या सरवत्र विद्यमानत्वात न व्यापी सा निश्क एका अनाश्रिता कारण रहितत्वात कस्यापी असाधकत्वात न लिंगम कस्यापी निरवयवत्वात न सावयवात कस्यापी अनाश्रितत्वात स्वतंत्रा अत एव न परतंत्रा तथाच्य मूलप्रक्रतेहे हेतुमत्वं, अनित्यत्वं, अव्यापित्वं, सक्रियत्वं, अनेकत्वं, आशितत्वं, लिंगत्वं, सावयवत्वं, परतंत्रत्वंच, बैधर्म्यानिववंति, साधर्म्यानित्यत्वं, व्यापित्वं, निस्क्रियत्वं, एकत्वं, अनाशितत् प्रिंगत्वं स्वतंत्रत्वं संति अत एव इश्वर कृष्णो वदति हेतुमद नित्यम अभ्यापी सक्रिय मनेकम आशितं लिंगं सावयवं परतंत्रं व्यक्तं विपरितं अभ्यक्तं व्यक्ता व्यक्त योह साधर्म्यं सत्वर्यस्तमांसि गुनाहा व्यक्ता व्यक्त योहो संति यथा मूलप्रकृतिही न स्वतो विविच्यते एव महदादयोपी न मूलप्रकृतेही विविच्यते तदात्म कत्वाद संभूय कारिता एव अविवेकह व्यक्ता व्यक्ते पुरुषस्य विशयव भावतह अलेकैही पुरुषैही ग्रिहीतं अत एव सामान्यम प्रधान बुद्ध्यादयह अचेतनाह भवंति व्यक्ता व्यक्ते प्रसव रूपे धर्मव वर्तेते तथाच त्रिगुनत्वं अविवेकित्वं विशयत्वं सामान्यत्वं अचेतनत्वं प्रसव धर्मित्वंचेत व्यक्ता व्यक्तयोहो धर्माह संती इती तेशाम साधर्म्यमिती पुरुषस्यवैधर्म्यम पुरुषः गुणरहितो भवती चेतनत्वात पुरुषः विवेकी भवती पुरुषः कस्यापि विशयो न भवती व्यक्ता व्यक्ते सामान्ये पुरुषस्तु असामान्यम भवति, पुरुषः चेतनह, प्रधानादयस्तु न चेतनाह, पुरुषः न केना पी जायते, न कस्यापी कारणम्हभवती, न किमपी जनयती, अतह पुरुषः अपरसव धर्मी, तत्थाच, इदंव वक्तुम् शक्यते, यत निर्गुनत्वम्, विवेकित्वम्, अवि पुरुषस्य साधर्म्यानी भवन्ती, पुरुषस्य साच्छित्व साधनम, त्रिगुणानाम अभावु वर्तते पुरुषे, पुरुषह अत्री गुणात्मकह, विवेकी, अविशयह, वसामान्यम, चेतनह, अपरिणामी च अस्ति, चेतनत्वात, अविशयत्वाच्च, पुरुषह, साक्षी, वर्तते, सचकेवली, मध्यस्थह, द्रष्टा, अकर्ताच, वर्तते, अतह, पुरुषे, साक्षित्वं, कैवल्यं, माध्यस्थ्यं, द्रष्टित्वं, अकर्त्रिभावस्चेति, धर्माह, संति, त्रिगुने भ्याह अन्यहा परीव राजक वत च पूर्शः मध्यस्थो भवति अत्र गउड पादाचार्यो वदति यताक पष्चित परीव राजको ग्रामेडेशू कर्षणार्थेशू प्रवर्तेशू केम लो मध्यस्थः पुरिशोपी एवं गुनेशु प्रवर्तमानेशु नफ्रवर्तते तस्मात द्रश्टित्वं अकर्त्रिभावस्च पुरुशस्य अकर्त्रित्व साधनम् त्रिगुनस्या भावो पुरुशे वर्तते अतह पुरुशह अकर्ता अस्ति परंतु कर्तावत प्रतिभाती तत कथम अत्र इश्वरक्रिष्णै रुच्यदे तस्मात तत संजोगात अचेतनम चेतनाव दीव लिंगम गुण कर्त्रित्वेच तता कर्त्रेव भवत्युदाशी नह पुर्षह चेतनवान अस्ती चेतनस्य अवभाष संजुक्तत्वात महदादी लिंगम चेतनावद प्रतिभाषते वयं पस्यामह लोके पटह श्वीत संजुक्तम भवती तदा श्वीत पटह इती प्रतिभाती यदा उष्ण संजुक्तम भवती तदा उष्ण पटह इती प् चेतनाव दिव भवती यद्य पी जनाहा वदंती लोके पुरुषह कर्ता वर्तते तथा पी अकर्ता पुरुषह गुण कर्त्रित्वेच उदासी नह पुरुषह कर्तेव भवती यगताह स्रिष्टेह कारणं प्रकृति पुरुषयोह संयोगेन यगताह स्रिष्टिर भवती प्रकृति पुरुषयोह सैयोगह पुरुषस्य दर्सनार्थम अथच कैवल्यार्थम च भवति प्रकृति महधादिकार्ज भूत परियंतम पुरुषः पश्यति प्रधानस्य कैवल्यार्थम एव पुरुषेन सह सैयोगो भवति सचसैयोगाह पंगवंधव देव भवती यथा कश्चन पंगुहु गमने असमर्थो विद्यते अंधस्च द्रश्टुम असमर्थाह भवती तथापी अंधस्च पंगोहु असकंधव उपविशती सरीरारूड पंगु दर्शितेन मार्गेन अंधोयाती एवं पुर्शे दर्शन शक्ती रस्ती पंगु न प्रकरतव क्रिया शक्ती रस्ती अंधवत न दर्शन सक्ती ही उभयुहु सञ्योगात सरगु जायती यगता स्रिष्टेह प्रक्रिया प्रधानात महत्तत्वस्य उत् पत्तिह भवति तत्र प्रधानस्य अनेकानी नामानी संति अव्यक्तम बहुधानकम माया इति, पुर्य शरीर्य तिस्टति श्यतेवा पुर्षः जीवात्मा गौणपाद भाष्ये अस्य अपरम नाम ब्रह्म विद्यते इति, प्रतिपाधितम अस्ति, महतह अपरम नाम गौण पाद भाष्वे उक्तम बुद्धिही, आसुरी, मतिही, ख्यातिही, ज्यानम, प्रग्या, चेति महतह अहंकार अस्योत पत्तिर भवति, तस्यापरम नाम भूतादी वैक्रतम, तैयसह अभिमान अश्चेति, ततह एकादसेंद्रियाणी, पंचतनमात्राणी, च जायनते, पंचतनमात्रेव्यह, पंचमहाभूताणी, चेति बुद्धेहे लक्षणम तस्यधरमाह, अध्यवसायह, बुद्धेहे लक्षणम भवति, अध्यवसानम अध्यवसायह, अध्यवसायो निश्चयह, मया एतत कर्तब्यम, इत्यादिरूपह, तथाच, अयम घटह, अयम पटह, इत्येवं अध्यवस्यति, यासा, बुद्ध साच बुद्धिही अश्टांगिका यद्वा बुद्धेहे अश्टव धर्माहा भवंति सात्विक धर्माहा वा सात्विक रूपो धर्माहा ज्यानम सात्विक धर्माहा अथवा सात्विक रूपह वर्तते धर्माहा ज्यानम वैराग्यम ऐस्वर्जंच दयादान यम नियम लक्षणह धर्मह गुण पुरुषान्यता ख्यातिहि ज्ञानं स्त्री पुत्र धना दीसु अनुरागा भावह वैराज्यं इश्वर भावह अईस्वर्यं तच्च अष्ट गुणं अनिमा लगिमा महिमा प्राप्तिही प्राकाम्यं इशित्वं वशित् आंशेति एतानी चत्वारी सात्विकानी रूपानी भवंती तामसमपी चत्रुविधं भवती अधर्मह अज्ञानम अवैराज्यं अनैस्वर्यंच निशिद्धाचरण जन्यह अधर्मह नरकादी गतिप्रदह प्रकृतित तकार्ये व्यह पुरुषस्य अभेद ज्यानम अज्यानम विशयेशु रागह अवैराज्यम अडिमाध्याईश्वर्यस्य अभावह अनैश्वर्यम इति अहंकारस्य लक्षणम अभिमानहां अहंकारस्य स्वरूपम यदवा अभिमनन व्यापारवत्वम अभिमानस्य लक्षणम घटादिकं इंद्रियाईही आलोच्य मनसा अभिमत्य अश्चात यनमया चक्छुलादिंद्रियाईही आलोचितं यच्चमया मनसा मतं तत्र अहं अधिकर्तह शक्तह अहं अत्रकर्मणी मदर्था एव अमी घटादयो विशयाहा मतो नान्यो अत्राधिक्रतह कस्च दस्ती अतह अहम अस्मि इती यह नाना विधा अभिमानह सह असाधारण व्यापारत्वात अहंकारस्य लक्षणं तस्य सरगह वैक्रताद अहंकारात सात्विकानाम एकादशेंद्रियानाम उत्पत्तिर भवती तामसात अहंकारात पंजतन मात्राणी प्रवर्तनते तत्र तैसाहंकारह कारणं भवती एकादशेंद्रियानाम उत्पत्तव अपि तैसाहंकारह कारणं भवती बुधिंद्रियानी चक्छुहू श्रोत्र ग्राण रसन त्वग पदवाच्यानी पंच ज्यानेंद्रियानी भवंती एते साम अपरम नाम बुधिंद्रियानी रूप शब्द गंध रस स्परशान पंच बिश्यान अवगच्चंती पंच ज्यानेंद्रियानी करमेंद्रियानी वागपाणी पाध पायुपस्थानी पंच करमेंद्रियानी भवंती कर्म कुरवंती इती करमेंद्रियानी तेसुमध्धे वागवदती हस्तव नाना व्यापारं कुरुतह पादव गमना गमन पायुह उतसर्गम करोती उपस्थेंद्रियं आनंदं प्रजोत्पत्या मनह सस्थानी इंद्रियानी मनह इती स्रीमद भगवद गीता वचनात लभ्यते ज्यानेंद्रियं करमेंद्रियंच उभयात्मकं मनह चक्छुरादिनाम भागादिनांच मनसा अधिष्टितानाम एव स्वस्व विशये सुरूपादीशु वचनादीशुच कार्येशु प्रवर्तेहे मनसह उभयात्मकं ज्यानेंद्रियत्वं करमेंद्रियत्वंच स्विक्रियते अत एव उभयात्मकं मनह संकल्पयती इती सं संकल्पकं मनहा अत एव संकल्पकत्वं मनसह लक्षणं इंद्रियंच साधर्म्यात अर्थात समान धर्मभावात सात्विका अहंकारात पुधिंद्रियानी करमेंद्रियानी मनसा सहुत पद्यमानानी मनसह साधर्म्यं प्रती तस्मात साधर्म्यात मनुपिंद्रियं मनसह संक इंद्रियानाम व्रत्तयह चक्षुष रूपस्यालोचनम जिहिवायाह रसस्य ग्राणस्य गंधस्य स्रोत्रस्य शब्दस्य त्वचह स्परशस्यच आलोचनमात्रम व्रत्तिहि इश्यते वाचह वचनम हस्तयो रादानम वादयोह विहरणम वायोह भुक्तस्याहारस्य परि अर्थात सुतोत पत्ति विशयाच व्रत्तिर्भवति अतेव सांख्यकारिकायम उग्तम इश्वरकृषणेन शब्दा दीसु पंचानम आलोचन मात्र मिश्य देवर्तिही वचनादान विहरणोत सरगा नंदास्च पंचानाम अंतह करणस्य व्रत्तिद्वयम मनोहंकार बुद्धयह अंतह करणानि भवंति त्र्यानाम अंतह करणानाम दिविधा व्रत्तिर्भवति एका असाधारना दुतिया साधारनाच असाधारना व्रत्तिस्तु महतो अध्यवसायह अहंकारस्य अभिमानह संकल्पह मनसस्च अस्त त्र्यानाम अपी अंतह करणानाम प्रानापान व्यानो दान समान पंच वायवह सामन्या वर्तिर्भवती प्राणो नाम वायुहू मुखनाशिकां तर गोचरह तस्ययत स्पंदनं कर्म तत त्रयानाम सामन्या वर्तिही। प्राणह अवी पंचर शकुनिवत सरवस्य चलनं करोति। अपनैनात अपानह समानो मद्यदेश वर्ति यह आहारादी नाम समम्नैनात समानो वायुहू। और ध्वा रोहनात उतकर्षाद उन्नैनादवा उदानो नाभी देश मस्तकांतर गोचरह। शरीर व्याप्ति राभ्यंतर विभागस्च ये न क्रियते असव शरीर व्याप्या काशवद व्यानह। येते प्राणादयह पंच अंतह करणा नाम सामन्य वर्तिही। केचन टीकाकाराह वदंती प्राणादयह पंच त्रियोदश करणानाम सामान्य वर्तिही विद्यते, करण वर्तिनाम क्रमिक्ता, प्रमायाह वायकरणानाम चक्छुरादिनाम इंद्रियानाम अथ, च अंतह करणानाम मनोहंकार बुद्धिनाम वसाधारन व्यापारनाम प्रवर्तिही भवती जुगपद वा यथा चक्छुहु रूपम पश्यती तदनंतरं तत्र संकल्पयती मनह ततह अहंकार अभिमानं करोती तदनंतरं रूपस्य निश्चयं करोती बुद्धिही इति क्रमशह व्यापारो भवती तत्र छनत चतुष्टयं अपेक्षितमिती यदा कष्चिद मनुष्यह गोरांध कारे विद्धित प्रकाशात सिंह व्याग्रादिकं समीपे विद्यत्य इति पश्यती तदा अश्य द्रश्टुहु इंद्रियस्य रूपा लोचनात्मकह व्यापारह मनो हंकार बुद्धिनाम अंतह करणानांच संकल्पा भिमाना ध्यवसायाख्या व्यापारास्च युगपदेव प्रादुर्भवन्ति तेनच सह ततह उत्पलूत्य तस्मात अस्थानात ध्यतिति उपसरति बुद्ध्य हंकार मनांसी निश्चयाभिमान संकल्प स्वरूपम व्रत्तिम चक्छुरादयह रूपादी स्वरूपाम च व्रत्तिम प्रतिफद्यंते तत्रभोगह मोक्षस्च पुरुशार्थव वेव हेतु भवति नके नचित करणम कारियते करणस्य भेदाह तेशाम कारियंच औसाधारण कारणम करणम भवति सांख्य दर्शने त्रयोदश विधं करणम भवति चक्छुरादी पंच ज्यानेंद्रियाणी वागादी पंच करमेंद्रियाणी मनोहंकार वद्ध्यस चेती त्रयोदश विधं करणम भवति वागपाणी पाद पायु पस्थानी करमेंद्रियाणी विशयानाम आहरणं धारणंच कुरवंति चक्छुरादी करमेंद्रियाणी विशयानाम प्रकासनंच कुरवंति करणस्य कार्जंच दश विधं भवति श्रब्दस परसरूपरस गंधाह वचनादान विहरोनोत सरगा नंदास चेती भेदात दशविधं कार्जं भवती करणस्य ज्ञानेंद्रियाई ही प्रकाशितं करमेंद्रियाणी आहरंती धारयंती च अंतह करणं त्रिविधं भवती मनोहंकार बुद्धि भेदात बाहेंद्रियाणां विशयाः ज्ञानेंद्रियाणी सविशेशं निर्विशेशं च विशयं मनुष्याणां सब्दस परसरूपरस गंधान सुख दुख मोह विशय जुगतान ज्ञानेंद्रियाणी प्रकाशितं देवानां निर्विशेशा विशयान प्रकाशयंती, स्थूलाहा, सब्दस्पर्सरूपरस गंधाहा, विशयाहा, शांत गोरमूधरूपाहा, विशेशाहा, मनुस्यादिनाम ज्यानेंद्रियानाम विशयाहा भवंती, अविशेशाहा, सुक्ष्म, सब्दस्पर्सरूपरस गंधाहा, देवयोगिनाम व अस्मदादिनाम साधारन जीवानाम शोत्रन्तु स्थूल शब्द मात्र विशयमेव ग्रहनाती। स्थूल सुक्ष्म रूप ग्रहकं। लोकिकानांतु स्थूल रूप ग्रहकं एव योगिनाम रसेंद्रियं स्थूल सुक्ष्म रुप ग्रहकं। मनुष्यानाम असमदादिनाम रसनम्तु स्थूल रश विशयमेव ग्रहनाती, योगिनाम ग्रानेंद्रियम स्थूलम सुक्ष्मंच गंधं विशय करोती असमदादिनाम ग्रानेंद्रियन्तु स्थूल गंध ग्राहक मेव सरवेशामेव वागिन्द्रियम शब्द विशया स्थूलमेव शब्दम जनयती नतु सुक्ष्मं शब्दम अपी जनयती सुक्ष्मं शब्दस्तु अँकार जन्यो नतु वागिन्द्रि जन्यह बाणि पाद पायूस्था नाख्यानी चत्वारी इंद्रियानी शब्दस्परसरूपरस गंधाख्य पंचात्मक विशया भवंती बुद्धे प्राधान्यम अँकार मन सहिता बुद्धिही चक्छुरादि बुद्धी रिंद्रियाई ही आलोच्य समर्पितं घटादिकं शब्दादिकंच सर्वं विशय जातं अभिमान संकल्पा ध्यवसायादिनां स्वस्व व्यापारेण विशय करोती तस्मात कारणात मनोहंकार बुद्धिलक्षणं त्रिविधं अंतह करणमेव बहरिंद्रियापेक्षया राजवद मात्यवच्च प्रधानं त्रयो दशहु करणे सुमध्य अवसिष्टानी दश चक्छुरादि बहरिंद्रियाणितु तदुपकारेणीच बाहेंद्रिय स्त्रोत्राध्य पेक्षया आंकार मनसी तद पेक्षया बुद्धिही प्रधानमस्ति यतोही ज्ञानेंद्रियाणी करमेंद्रियाणीच स्वम स्वम अर्थम मनसह अरपयंती मनस्तु अहंकारं प्रती अहंकारस्तु बुद्धिम प्रती विशयं अरपयती सर्वेंद्रिय गतम त्रिशु अपी कालेशु सर्वं प्रत्युपभोगं पुरुषस्य साधयति बुद्धिही सैव बुद्धिही प्रधान पुरुषयोहो विशय विभागं करोति सत्वरजस्तमसां साम्यावस्था प्रकृतिही यम बुद्धिही अयम महंकारह येतानी पंच तनमात्रा एका दसेंद्रियानी पंच महाभूतानी अयम अन्याह पुरुषह एभ्यह व्यतिरेक्तह इत्येवं बुद्धिही बोधयति अत्येव प्रयोदश करणेशु मुख्या बुद्धिही अस्ति स्थूल भूतानां त्रैविध्यं शब्द स्परस रूपरस गंद तनमात्रान अविशेष पदवाच्यानी भवन्ति ते व्यह आकाश वायु तेजो जल प्रतव्यह पंच भूतानी जायनते एतानी भूतानी विशेष पदवाच्यानी भवन्ति सुख लक्षन स्वरूपाणी दुख लक्षन स्वरूपाणी मोह जनकानी च एतानी भवन्ति अतेव शा गोराहा मोधास्चेदि विशेशाहा त्रिविधाहा भवंति सुक्ष्म शरीरं माता पित्रिज शरीरं पंचमहा भूतानी चेती सुक्ष्म शरीरानी नित्यानी भवंति माता पित्रिजाहा निवर्तनते यतोही तत सुक्ष्म शरीरं परित्य इहाईव प्रानत्याग वेलाय स्थूल शरीरं निवर्त ते, मरण काले माता पित्रिजं शरीरं इहाईव निवर्त्य प्रथभ्यादीसु प्रलीयते, सुक्ष्म लेंग शरीरं यदा लोकाहा अनुत्पन्नाहा प्रकृत्यादि सरगे, तदा सुक्ष्म शरीर मुत्पन्नम भवती, तिरियक योनि देव मान शस्थानेशू सुक्ष्मत्वात कुत्रचिद असक्तम परवतादीशू अपर्तिहत प्रसरम गच्छती जावन्न ज्ञानम उत्पद्यते तावत संसरती तच्च शरीरम महदादी सुक्ष्म परियंतमीती बुद्यहंकार मनांसी सब्दस्परस रूपरस गंदस तनमात्राण एकादशेंद्रियानि चेती सब्दशा वयवाहा सुक्ष्म शरीरस्य भवन्ती अहंकारस्य बुद्धव अंतरभाव भवती तदा सब्दशा वयवाहा भवन्ती सूलग्रह पिपीली कावत त्रिनपी लोकान भोग रहितम स्थूल शरीर माध्यमेन भोगेशू समर्थम भ धर्मज्यान वैराग्या इश्वर्जा धर्माज्यान वैराग्या नैश्वर्जान अश्टव धर्माह बुद्धव संती तत सहितम संसरती यथा भित्यम बिना चित्रम नत्यष्ठती स्थानूं बिना चाया नत्यष्ठती तथाईव सुक्ष्म शरीरं बिना बुद्ध्य निलाद शुख्वमतर्नमात्राणि नत्यस्ठांती। यदा सुख्वमशरीर मपी एकशरीरं परित्यज्यय, तदैव स्थूलम मन्य शरीर माश्रयती। सुक्ष्म शरीरं सब्दाद्यू पलब्धी लक्षणो गुण पुरिशांतरो पलब्धी लक्षण स्चेती पुरिशार्त हे तुकं धर्माद्यूर्ध्व गमनादी प्रशक्त्या मूल प्रक्रतेहे विभुत्वात किती प्रतक प्रतक शरीर धारने लिंग शरीरस्य व्यव स्थाम करोती बुद्धि सर्गेन धर्मा धर्मा दिनाम नाना विधा गतिही बुद्धेह अश्टव धर्माह भवंती सांसिद्धिक वैकृतिक भेदात बुद्धि धर्मस्य दिविधो भेदो भवती गौण पाद भाष्यानुसारं बुद्धेह भावाह त्रिविधाह भगवतह कपिलस्य आदिसरगे उत्पद्यमानस्य चत्वारह भावाह आविर्भावकाले एव आसन धर्महा ज्यानम वैराग्यम अईश्वर्जन चेति प्राकृतास्तु ब्रह्मणस्चत्वारह पुत्रहा सनक सनंदन सनातन सनत्कुमाराह बभुवुहु। तेशाम उत्पन्नकार्ज कारणानाम शरीरिनाम शोडस वर्षानाम एते भावाह चत्वारह समुत्पन्नाह अभवन अत एव प्राकृताह आचार्य संपरगात अस्मदादीनाम ज्यानम उत्पद्यते ज्यानाद वैराग्यम वैराग्यात धर्मह धर्मात ऐस्वर्यम इति त अस्माद वैक्रताह एते भावाह संति, एते चत्वारो भावाह सात्विकाह संति, अधर्मादी चत्वारह तामसाह संति, धर्मेण उर्ध्वलोके गमनंभवति, अधर्मेण पशु म्रिग पक्षि, सरी श्रिप, स्थावरां तेसु गमनंभवति, ज्यानेन मोक्षह, अज् बंधह लभ्यते वाइराग्यात अश्टासु प्रकृतिसु लयह भवति राजसात रागात संसारो भवति ऐस्वर्जात सर्वासाम स्थानम संप्राप्ति ही अनैस्वर्जात इच्छायाह असंपोर्ति ही भवति इति विशय संग्रह प्रकृत्यादिनाम विद्यमानत्वेपी प्रत्यक्षम नभवती सुक्षमत्वात पदार्थानाम विद्यमानत्वेपी नभकारणानि संती यस्मा तेशाम प्रत्यक्षम नजायते इत्यस्य प्रतिपादनं सर्व प्रतमं मयाकर्तं तदनंतरं व्यक्तानं स साधर्म्यंच मया पाठेस्मिन निरूपितं तदनंतरं यत व्यक्ता व्यक्त योहू साधर्म्यं पुरुषाणं बैधर्म्यं पुरुषाणं साक्षित्वस्य निरूपणं अकर्त्रिभावस्च जथा मती प्रतिपादितं। यगतह सृषटे हे कारणम स्रिषटे हे प्रकृरियाच यथा शास्त्रं विमर्शितं इति पुद्धे हे लक्षणम तस्याः अष्टाऊधरमाह अहंकारस्य लक्षणम तस्य Сरगः एका दशेंद्रियाणी तेशाम व्रत्तयः अंतह करणस्य व्र którąśव। तेशाम कारियंच बाहेंद्रियानं विशयाह अंतह करणेश बुद्धेह प्राधान्यं स्थूल भूतानां त्रैविध्यं लिंग शरीरं बुद्धि सरगेण धर्मा धर्मा दिनां नाना विधा गतिश्केति विशयानं गौण पाद भाष्यरित्या सांख्य कारिकां अवल प्रतिपादनम् मया विहितम इति धन्य बादह